हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। जैसा कि मैक्सिमम में हमने क्वेश्चन नंबर फोर तक कर लिया था, तो हम अब फाइव से स्टार्ट करेंगे। लॉजिक वही रहेगा, ठीक है। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो वही सब हम यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी लेकिन जो ये क्वेश्चन फिफ्थ है, इसमें आपको बेसिकली क्या है, इसमें थोड़ा सा चेंज है। इसमें बोला absolute maximum value and absolute minimum value. तरीका वही होगा, डिफरेंशिएट करना होगा। मैं करके दिखाता हूं आपको। जैसे फर्स्ट पार्ट जो आपको दिख रहा है फिफ्थ का, इसमें क्या डिफरेंस आ जाता है थोड़ा सा। जैसे फर्स्ट में लिखा है F(x, लिखा है एक्स क्यूब, तो अगर मैंने डिफरेंशिएट करा तो मेरा कितना आएगा, थ्री एक्स स्क्वायर। फिर मैं क्या करता हूँ, जीरो करता हूँ इसको, सेम तरीके से करो तो zero equal to x square, क्योंकि थ्री से डिवाइड करो जीरो, तो एक्स जीरो आ गया। अब आपको पता है इस पे या तो मैक्सिमम मिल रहा होगा या मिनिमम मिल रहा होगा, ठीक है। आप उसके लिए क्या करते हो, सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव करते हो, यही करते हो। लेकिन अगर आपके आपसे क्वेश्चन में एब्सोल्यूट मैक्सिमम और एब्सोल्यूट मिनिमम पूछा है तो उस क्वेश्चन में आपको एक इंटरवल दिया जाता है। देखो यहाँ पे लिखा है x belongs to minus two से टू, जैसे ये नंबर लाइन है, माइनस टू से टू के बीच में आपको मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू पता करनी है। अब आप मुझे बताओ, आपको पता है इस पे या तो मैक्सिमम होगा या मिनिमम वैल्यू होगा, समझ रहे हो? मतलब ये तो ग्राफ मान लो ऐसा जा रहा होगा, मिनिमम वैल्यू मिल रही होगी मान लो इसके बीच में जीरो पे, क्यों जीरो यहाँ होगा, या फिर माइनस टू से टू के बीच में या तो मैक्सिमम वैल्यू मिल रही होगी और इन पे कहीं ना कहीं मिनिमम वैल्यू मिल रही होगी, इन दो पॉइंट पे जो भी हो रहा होगा, ठीक है। आप बताओ, अगर हमसे इस इंटरवल में मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू पूछ रहा है, तो अगर मैं सीधा f माइनस टू निकाल दूं, मतलब जो इस पे माइनस टू के और टू के बीच में पूछा ना, माइनस टू पे वैल्यू निकाल लूं इस फंक्शन की, टू पे निकाल लूं, और जो जीरो हमारा क्रिटिकल पॉइंट आया है तो हम वो वैल्यू निकाल लें, जैसे यहां पे भी जीरो पे निकाल लो, तो हम क्या कंपेयर नहीं कर सकते कि इसमें, इसमें और इसमें। मान लो यहां पे रिजल्ट मान लो आ रहा है फिफ्टीन, यहां पे आ रहा है हमारा थ्री, मतलब जीरो पे थ्री, वैसे हालांकि इसमें तो जीरो पे जीरो आ रहा है, मैं एक एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं कि कोई ऐसा फंक्शन होता है जहां पे माइनस टू पे वैल्यू फिफ्टीन आ रही होती, यहां पे एटीन आ रही होती और जीरो पे थ्री आ रही होती, तो क्या आप बता नहीं सकते हो कि कौन सी मैक्सिमम वैल्यू कौन सी मिनिमम है? मैक्सिमम एटीन है, मिनिमम थ्री है। तो क्या इसमें आपको सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव करने की जरूरत है? आपको उसे कोई जरूरत नहीं। क्यों? हम जब ऑलरेडी इस इंटरवल में ही बात कर रहे हैं तो हम इस इंटरवल में देखो दो वैल्यूज तो ये हो गई और एक हमारा क्रिटिकल पॉइंट आ गया, तो हमारे जो क्रिटिकल पॉइंट आए अगर हम उन पे भी वैल्यू निकाल लें, जो भी हमारे टर्मिनल, जिसको क्रिटिकल पॉइंट बोल दो, टर्निंग पॉइंट बोल दो, तो हमें खुद ही देख के पता लग जाएगा कि भाई ऐसा। तो फिर कहो सर पिछले वाले क्वेश्चन में ऐसा क्यों नहीं था? देखो पिछले वाले क्वेश्चन में हमारे पास ये इंटरवल नहीं होता था, अब अगर जब इंटरवल नहीं है, मैं ऐसे कह दूं ये बताओ, अब बताओ इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी है, तब तो आपके पास पता होना चाहिए ना कि इस क्रिटिकल पॉइंट पे क्या हो रहा है, कितना है, ये मिनिमम मिल रहा है, मैक्सिमम मिल रहा है। लेकिन यहां पे तो आपके पास एंड पॉइंट्स है ना, तो यहां पे क्या करना है, लॉजिक वही है, मतलब डरना नहीं है कि भाई सर कंफ्यूजन हो रही है, सर इसमें करना है, तो समझो लॉजिक को कि यहां पे अगर आप सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव कर भी लोगे तो वह उससे कुछ ज्यादा मिलने वाला नहीं है। आपका फर्स्ट ऑर्डर करने पे जीरो करने के बाद x की जो वैल्यू आती है उसको बोलते हैं टर्निंग पॉइंट या क्रिटिकल पॉइंट। अब उस पे या तो फंक्शन पॉजिटिव वैल्यू मतलब मिनिमम वैल्यू दे रहा होगा या नेगेटिव वैल्यू दे रहा होगा, मतलब मतलब मैक्सिमम वैल्यू दे रहा होगा, मिनिमम वैल्यू दे रहा होगा। उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव। अगर आपको याद हो तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव तो हम सिर्फ इसलिए करते हैं ना कि हम ये पता कर पाए कि मैक्सिमम है या मिनिमम है। तो उसके लिए तो ऑलरेडी हम क्या करेंगे, इन दो पॉइंट पे वैल्यू फंक्शन की निकाल लेंगे और इस पे निकाल लेंगे, खुद ही पता लग जाएगा मैक्सिमम है या मिनिमम है। तो इसका मतलब अब यहां से एक रिजल्ट निकाल लो अपने माइंड में कि अगर किसी क्वेश्चन में इंटरवल दिया जाए और आपसे एब्सोल्यूट मैक्सिमम और एब्सोल्यूट मिनिमम पूछा जाए तो कुछ नहीं, एक बार डेरिवेटिव कर लो, एक्स के लिए निकाल लो, इस पॉइंट पे और इसके जो एंड पॉइंट है उन पे फंक्शन की वैल्यू निकाल लो, बस वहीं से बता दो कि मैक्सिमम वैल्यू किस पॉइंट पे मिल रही है और मिनिमम किस पे मिल रही है। क्लियर हो गया? तो यानी कि हमें अब क्या करना है, तीन केस लेने हैं, at x equal to zero, at x equal to जो हमारा एंड पॉइंट है माइनस टू, और एक at x equal to two, इस पे हम फंक्शन के लिए निकाल लेंगे। क्लियर है? तो जीरो पे निकाल लेते हैं फंक्शन के लिए। फंक्शन हमारा क्या है, एक्स क्यूब है, तो अगर मैं एफ जीरो निकालूंगा तो जीरो का क्यूब क्या हो गया, जीरो हो गया। एफ माइनस टू निकाल लो तो माइनस टू का क्यूब कितना हो जाएगा, माइनस का एट हो जाएगा। एफ टू कितना हो जाएगा, टू का क्यूब यानी एट हो जाएगा। तो आपसे इसमें कोई मैक्सिमम वैल्यू पूछ ले तो क्या बोलोगे, maximum value equal to eight, और किस पॉइंट पे, at x equal to two, और minimum value, minimum value equal to minus eight at x equal to minus two, मिल गया मिनिमम और मैक्सिमम। अब आप बुक में देखोगे तो बुक में आंसर इसी फॉर्मेट में लिखे होंगे, चलो देख लेते हैं। तो यहाँ पे 6.3 का हमारा ये कौन सा क्वेश्चन, फिफ्थ है ना, तो फिफ्थ में देखो एब्सोल्यूट मैक्सिमम, हाँ एब्सोल्यूट पूछा है तो एब्सोल्यूट और ऐड कर लेना, ठीक है, एब्सोल्यूट मैक्सिमम, एब्सोल्यूट मिनिमम, ठीक है। तो एब्सोल्यूट मिनिमम माइनस एट है और एब्सोल्यूट मैक्सिमम प्लस एट है, हो गया क्वेश्चन खत्म। तो आपको अप्रोच ऐसे ही बनानी है और फालतू कोई टेंशन लेनी नहीं है, समझ रहे बात को, फालतू कोई टेंशन आपको लेनी नहीं है, इस तरीके से आप इजीली क्वेश्चन को कर पाओगे, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं। सेकेंड पार्ट में है इसके f x is equal to sine x plus cos x. F x क्या है, F x हमारा है sine x plus cos x. Again वही सेम रूल, डिफ्रेंशिएट कर दो। तो हमने एफ डैश एक्स कर लिया तो क्या आ जाएगा, कॉस sin x का cos x और cos x का माइनस sin x, इसको ब्रैकेट में बंद कर दो, इसको ब्रैकेट में बंद कर दो। अब आप क्या करो, इसको जीरो कर लो एफ डैश एक्स को, और यहाँ से एक्स निकाल लेते हैं। तो cos x minus sin x, तो sin x यहाँ पहुंच गया, तो sin x equal to क्या आ गया, cos x। अब cos x से डिवाइड कर दो सब में, ठीक है, L H S R H S में, तो ये tan x equal to one आ गया। अब आपको बोला है जीरो से पाई पाई, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट। तो फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में अगर हम बात करें तो टेन की वैल्यू पॉजिटिव तो फर्स्ट में ही होती है, तो यानी x यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पाई बाई फोर मिलेगा, 45 डिग्री। कितना मिलेगा, जीरो से, जीरो से 90 के बीच में तो पाई बाई फोर ही एंगल होता है। तो अब ये क्रिटिकल पॉइंट है, ये तुम्हारा टर्निंग पॉइंट है, तो तुम्हें फंक्शन की वैल्यू पाई बाई फोर पे निकालनी होगी और तुम्हें एंड पॉइंट पे निकालनी होगी, यानी जीरो पे, यानी x equal to zero पे फाइंड आउट करनी होगी और at x equal to pi पे फाइंड आउट करनी होगी। समझ में आ रहा है? मतलब पाई बाई फोर आया, जीरो और पाई जो एंड पॉइंट्स हैं, बस इसी से पता लग जाएगा कहाँ मैक्सिमम है कहाँ मिनिमम है। तो एफ पाई बाई फोर निकालते हैं तो कितना आ जाएगा, sine pi by four plus का cos pi by four. Sine pi by four होता है one by root two, cos pi by four होता है वन बाई रूट टू, तो टू अपॉन रूट टू, तो क्या ये रूट टू आ गया, ठीक है। जीरो पे निकाल लो एफ जीरो, तो आएगा sine zero plus cos zero, sine zero zero होता है, कॉस जीरो वन होता है, ये वन आ गया। पाई पे निकाल लेते हैं एफ पाई, तो साइन पाई प्लस का कॉस पाई, साइन पाई की जो वैल्यू होती है वो आपकी जीरो होती है, कॉस पाई माइनस वन होता है। अब ये देखो पता होना चाहिए कि कॉस वन एट्टी जो होता है वो आपका माइनस वन होता है, तो ये माइनस वन हो गया। अब आप बताओ मिनिमम वैल्यू क्या होगी, माइनस वन, मैक्सिमम क्या होगी ये, तो एब्सोल्यूट मैक्सिमम कहाँ मिला, एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है, कितनी मिल गई, रूट टू, और कहाँ मिली है, at x equal to pi by four. और एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू कहाँ मिली है, वो आई है माइनस वन, कहाँ मिली है, जीरो, अ, पाई पे, तो बस ये आंसर हो गया। तो इसको भी देखो, आप देखोगे आंसर, तो absolute minimum value minus one है और absolute maximum value root two है, ठीक है, सही है। तो इस तरीके से करने थे क्वेश्चन, ठीक है, करते हैं। और अब आपको अप्रोच समझ में आ गई, तो थर्ड क्वेश्चन आप पहले ट्राई करना, ठीक है, फिर मेरा सॉल्यूशन देखोगे। तो देखो थर्ड में देखो एफ थर्ड पार्ट में इसमें ये दे रखा है, तो F(x आपके पास है थर्ड पार्ट में four x minus half x square, ये है आपके पास four x minus half x square. Differentiate करो, चलो सबसे पहले तो एफ डैश एक्स कर लेते हैं, कितना आएगा, फोर एक्स का differentiation four, half x square का डिफरेंशिएशन टू एक्स, टू से टू कट गया तो कितना आ गया ये फोर माइनस एक्स आ गया, एफ डैश एक्स तो एफ डैश एक्स कितना आ गया, फोर माइनस एक्स। अब आपको जीरो करना होता है भाई, इसको ब्रैकेट कर लो, जीरो करा, यहाँ से एक्स निकाल लो, तो एक्स फोर आ गया। अब एक्स की वैल्यू देख लिया करो, इसी इंटरवल में भी आनी चाहिए। मतलब देखो अब सीधी बात है, अगर एक्स की वैल्यू इस इंटरवल के बाहर है तो हमें सिर्फ इन, इस इंटरवल में बात करनी तो उसको तो रिजेक्ट करना पड़ेगा ना। लेकिन फोर तो नाइन बाई टू से पहले ही आएगा ना, क्योंकि फोर नाइन बाई टू तो फोर पॉइंट फाइव होता है। तो आपको अब फोर पे, माइनस टू पे और नाइन बाई टू पे इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी फंक्शन की। तो एट एक्स इक्वल टू हम फोर पे निकालेंगे फंक्शन की value, at x equal to minus two पे और at x equal to nine by two पे, ठीक है। इन सब पे हम वैल्यू फाइंड आउट करने वाले हैं। तो at x equal to four पे अगर फाइंड आउट करें तो एफ फोर कितना आएगा, एफ फोर। तो जो हमारा फंक्शन है ना, तो यहाँ पे एक्स को फोर पुट कर दीजिए, तो फोर इंटू फोर माइनस का हाफ इंटू फोर का स्क्वायर, तो sixteen minus half into four का स्क्वायर सिक्सटीन, एट टाइम्स कट जाएगा, तो सिक्सटीन माइनस एट यहाँ से एट आ जाएगा। तो एफ फोर कितना आ गया, एट आ गया। अब at x equal to two की बात कर लेते हैं, यानी कि एफ टू की बात कर लेते हैं, कितना आएगा एफ टू, तो यहाँ पे टू पुट कर दो, तो ये आ जाएगा four into two minus one by two into two का स्क्वायर, तो four into two eight minus one by two into four, two का स्क्वायर क्या होता है फोर, तो एट माइनस टू टाइम्स कर गया तो सिक्स आ गया यहाँ से, तो ये एट आ गया और ये सिक्स आ गया, ठीक है, यहाँ से एट आ गया, यहाँ से सिक्स आ गया। अब हम बात करते हैं क्या, ये फोर एफ फोर हो गया और ये एफ टू आ गया। अब एफ नाइन बाई टू निकाल लेते हैं, तो एफ नाइन बाई टू देख तो कितना आता है, इधर निकालते हैं, इधर नाइन बाई टू रख दो, four into nine by two minus half into nine by two का स्क्वायर, यही तो आएगा। तो ये टू टाइम्स कट गया, एट्टीन आ गया, नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, टू का स्क्वायर फोर, तो एटीन माइनस का एट्टी वन अपॉन एट आ जाएगा ना। अब यहाँ पे एट एलसीएम ले लो, तो यहाँ से कितना आ जाएगा वन फोर्टी फोर माइनस का एट्टी वन, तो कितना हुआ फोर में वन गया थ्री और फोर्टीन में एट गया कितना सिक्स, सिक्सटी थ्री अपॉन एट। तो भैया देखो ये कुछ कितना होगा, एट से एट या सिक्सटी फोर होता है, ये एट से कम है, ये एट से कम है, तो भैया मैक्सिमम वैल्यू तो फिर हमारी यही होगी, एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, वो तो एट होगी, और कहाँ हो रही है फोर पे, at x equal to four. और मिनिमम फिर ये होगा क्योंकि ये सिक्स पॉइंट समथिंग होगा ना, आठ सत्ते एट सेवन या फिफ्टी सिक्स होता है, सेवन टाइम्स कुछ आ रहा है, तो एब्सोल्यूट मिनिमम कहाँ होगा, एब्सोल्यूट मिनिमम हो जाएगा हमारा minimum value equal to six कहाँ पे, at x equal to minus two. तो यहाँ से ये आंसर आ रहे हैं। तो देखो यहाँ पे अगर आप अपनी बुक्स में आंसर चेक करेंगे तो एब्सोल्यूट मैक्सिमम तो एट है, मिनिमम माइनस टेन आ रहा है। एक मिनट, यही क्वेश्चन है ना, एक मिनट चेक कर लेते हैं अच्छे से। हम कौन सा पार्ट कर रहे हैं, फिफ्थ का कर रहे हैं, थर्ड पार्ट, जिसमें एब्सोल्यूट मिनिमम जो वैल्यू आ रही है वो माइनस टेन आ रही है, मैक्सिमम तो एट आ रहा है, यानी कि इन दोनों में चेक करना पड़ेगा हमें, हमें माइनस टेन आ रहा है। एक मिनट देख लेते हैं भैया कहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रही है वाली। देखो फोर हमने इसमें रखा ना, नाइन बाई पहले टू, अच्छा नहीं ठीक है माइनस टू ही तो रखना था, चलो माइनस, अच्छा ठीक है समझ में आ गया। देखो इधर भी लिखा था मैंने at x equal to minus two और पुट क्या कर दिया, हम्म टू पुट कर दिया, तो यहाँ माइनस लगा लो भाई, माइनस और ये माइनस, तो ये माइनस एट आएगा। अब ये माइनस का स्क्वायर तो प्लस ही होगा, तो ये तो ठीक है। अच्छा आ गया, देखो माइनस टेन आ गया, तो absolute minimum value minus ten आ रही है, माइनस का ten at x equal to minus two, ठीक है, तो सही रहता है, इसलिए बुक मैं अपने पास रखता हूँ, क्योंकि देखो कहीं भी देखो अब सीधी बात हमेशा बोलता हूँ, मैं भी एक इंसान हूँ, ठीक है, माइनस प्लस की गलती कभी भी हो सकती है, ठीक है, तो हमेशा बुक रखता हूँ जिससे कि आपको कभी गलत ना हो जाए, क्योंकि होता क्या ना कई बार मान लो गलती से मैं लिख दूँ, अब बच्चे कमेंट कर देंगे, ठीक है, ये नहीं सोचेंगे कोई बात नहीं तुम खुद सही कर लो, लेकिन वही वाली बात है कि कई बार और फिर पता है इससे बच्चों की भी गलती नहीं है, फिर बच्चे पता क्या सोचते हैं, पता नहीं हमने सही किया है कि नहीं करा। तो आप लोगों का ट्रस्ट जो है वो बहुत ऊपर लेवल तक होता है, मतलब आपको लगता है सर ने करा तो बिल्कुल सही करा होगा, बिल्कुल कहीं फोर माइनस टू सर ने अगर गलती से वन लिख दिया है तो कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है, तो आप लोगों को भरोसा बहुत ज़्यादा होता है, उस चक्कर में आपके डाउट्स हो जाते हैं। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं, आपने देखा होगा हर लेक्चर में मैं एनसीईआरटी अपने पास रखता हूँ, इसके आंसर अपने पास रखता हूँ, देखो ये, जिससे कि आपको मैं हाईली एक्यूरेट पढ़ा पाऊँ। कोशिश करूँ कि हाईली एक्यूरेट मतलब कहीं गलती हो भी तो तुरंत रेक्टिफाई हो जाए लेक्चर के अंदर ही, और आपको ये पता रहे कि भाई हमारा कहीं गलती हुई है तो आप लोग अपना रेक्टिफाई भी कर लो कि हाँ सर सही हो गया, ठीक है। तो बस कोशिश कर सकते हैं बेस्ट टू बेस्ट करने के आपके लिए। चलिए ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर है। अब चलो फोर्थ पार्ट करें, चलिए फोर्थ पार्ट करते हैं। तो फोर्थ पार्ट में हमारे पास F(x है, एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस थ्री, ये हमारा फोर्थ पार्ट है। तो अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट करें यानी एफ डैश एक्स करें, कितना आएगा, twice of x minus one और थ्री का डिफ्रेंशिएशन हो गया जीरो, यही तो होगा डिफ्रेंशिएशन। देखो twice of x minus one और थ्री का डिफ्रेंशिएशन जीरो। तो अब हम एफ डैश एक्स फाइनली हमारा कितना आ गया, twice of x minus one bracket close. अब जो ये एफ डैश एक्स है इसको जीरो कर दो और यहाँ से एक्स निकाल लो, तो ये जीरो करा, twice of x minus one, two से डिवाइड कर दिया तो zero equal to x minus one, तो एक्स कितना आ गया, एक्स के लिए यहाँ से वन आ गई।
X कितना आ गया, x यहाँ पे आ गया वन के बराबर। तो अगर x is equal to one है, यहाँ पे क्या है, x is equal to यहाँ पे वन है अगर आपका। अब ये देख लो इस इंटरवल में लाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है। देखो ऑलरेडी माइनस थ्री और वन, वन पे क्लोज ब्रैकेट और वन ही हमारा आ गया। तो यहाँ पे सिर्फ हमें चेक करना पड़ेगा x equal to minus three पे और at x equal to one पे, क्योंकि पॉइंट भी हमारा वन ही आया है, ठीक है। अब निकाल लो वैल्यू इस पे, तो f माइनस थ्री निकालना है, तो माइनस थ्री रख दो इधर, माइनस थ्री माइनस वन का whole square plus three, minus four का whole square plus three, sixteen plus three कितना आ जाएगा, नाइनटीन आ जाएगा। चलो एफ वन निकालो यहाँ पे, तो वन माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस थ्री, तो जीरो का स्क्वायर प्लस थ्री कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो यहाँ से आप कह सकते हो एब्सोल्यूट मैक्सिमम जो है नाइनटीन मिल रहा है, और किस पे मिल रहा है, at x equal to minus three, और एब्सोल्यूट मिनिमम जो मिल रहा है वो थ्री मिल रहा है, और कहाँ पे मिल रहा है, at x equal to one. तो यहाँ पे आपके जो आंसर आए होंगे वो नाइनटीन और थ्री है, ठीक है। तो ये ठीक है, दो ही पॉइंट पे मिल रहा है, तो यहाँ पे आपका नाइनटीन और थ्री आंसर आ रहा है। क्लियर हो गया, समझ में आया? अब तो समझ में आ गया होगा एब्सोल्यूट मिनिमम और मैक्सिमम वाले क्वेश्चन कैसे हो रहे हैं। तो ये था हमारा फोर्थ।